विदायक रोहित पवार की स्वराज जद्वज यात्रा मंगलवार को सुभै दिख्षाभू में पहुची जिस्तोरान राष्टवादी कॉंग्रिस के प्रकाश कजबिये प्रवक्ता सतिश इटकेलवाल समित अन्य लोग उपिसित थे बता दे कि अब तक चत्विस चिलो से य यात्रा कुजरी है हमारा भारत एक सम्रुद्ध और गौरोशाली एतिहासिक और सांसुतिक परंपरावाला देश है करजत जामखिडा में भी कई परंपराय और स्थान है जिन पर नागरिकू को कर होना चाहिए हिंदी स्वराज की आखरी लड़ाई इसी किले के पास कार हो रहा है दशेरे की शिब असर पर स्वराज द्वज फेराय जा रहा है और इससे पहले महराश्र सहित देश के 74 महतोपूर्ण धार्मिक आध्यात्मिक स्थानों समारकू किलो और अन्य स्थानों पर द्वज की पूजा की जाएगी इस संदर में राश्रवादी कॉंग आता दिक्षा भूमी एक पवित्र स्थानात भारता जला एक महतोपूस्त स्थाना है या ठीकाणी एक पवित्र स्थानात आता पोचलेली आ इतुन राम्टेकला जाना तिकडून आसा पूर्ण आसा सहा जिल्ले कवर करून नंतर ती वापस तिकडे जाऊन तेचा द्वज इस असर पर राष्टवादी कॉंग्रस पार्टी के निता प्रकाश कजभी भी उपस्ति थी जो सहरान उन्होंने बताया कि करज जाम खेडा की आमदार रोहित पवार इनकी संकलपना से इस द्वज का निर्मान किया गया है तुन यह ठीकानी करज जाम खेड़ आमदार रोहित पवार इनकी संकलपने तुन हाद ध्वज तैयर जाला आनि राज्यवर ते ठीकानी हाद ध्वज जाहिल ते ठीकानी तेचा स्वागत होता है आनि आमे सुद्दा या दिक्षभूमी परिशरा मदे या ठीकानी पाच कैंडल लाउन ते ठीकानी स्वागत केला निच्चीताच हाद जो संकलपाए हाद जनतेचा भल्या साथी आए कल्याना साथी आए आनि मनुन ही जे स्वराज ध्वज यात्रा काल्डी याचा अभिन बता दे कि यह यात्रा राज्य में 12,000 किलोमेटर जाने वाली है जिन में जहत्तर प्रेणा सलो पर यात्रा भेट दी जाएगी कैमरा पोसिन राजकमार मोर के साथ दिशाहटवार बीसेन न्यूस नाकपूर कैमरा प्रेणा स्वराज भी जात्रा राजकमार मोर के साथ दिशाहटवार बीसेन न्यूस नाकपूर भी जाएगी